तो नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, मैं रजनी स्वागत करती हूँ आपका हमारे चैनल Rajasthan Gyan में। तो दोस्तों आज का क्वेश्चन है, भारतीय संसद में महिलाओं की संख्या आज तक भी नहीं बढ़ पाई है, कारण बताइए। और मैंने सॉल्यूशंस भी लिख दिए हैं, क्वेश्चन में लिखा नहीं है कारण, और फिर क्या कारण है कि महिलाओं की संख्या आज भी संसद में कम है, और फिर उसके सुझाव भी दीजिए कि किस तरह से आप इसको बढ़ा सकते हैं। दोस्तों आर ए एस mains के लिए और इंटरव्यू के लिए दोनों के लिए ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। लगभग सिक्सटी परसेंट एस्पिरेंट से इंटरव्यू में पूछा जा रहा है कि भाई महिलाओं की संख्या कम क्या है। जहाँ भी वुमेन एम्पावरमेंट का मुद्दा आता है तो यह बात सामने आ ही जाती है, तो डिस्कशन लायक है ही। और आर ए एस mains में तो इम्पोर्टेंट हो ही जाती है ऐसी बातें। एम्पावरमेंट से रिलेटेड निबंध भी आ सकता है, एम्पावरमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन भी आ सकते हैं, संसद में महिलाओं की स्थिति से रिलेटेड भी आ सकते हैं, पॉलिटी से रिलेटेड भी आ सकते हैं। तो इस क्वेश्चन पर डिस्कशन करना तो हमारा बनता है। तो शुरू करते हैं दोस्तों। भारतीय संसद में महिलाओं की संख्या आज तक भी नहीं बढ़ पाई है, कारण बताइए। सौ शब्दों में आंसर लिखने की लिखना है हमको। तो सबसे पहले दोस्तों हम कोट करेंगे इंटरनेशनल पार्लियामेंट्री यूनियन रिपोर्ट, है ना। ये एक रिपोर्ट होती है जो कहीं सारे वर्ल्ड में वहाँ के राजनीति में महिलाओं के प्रतिनिधित्व है ना पर अपनी रिपोर्ट देती है के अनुसार भारत का स्थान एक सौ नब्बे देशों में एक सौ तिरपनवा है। भारत का स्थान एक सौ नब्बे देशों में एक सौ तिरपनवा, तो लगभग तीस चालीस स्थान ही हम छोड़ के हम लगभग नीचे ही हैं। तो आप देख सकते हो कि हमारा स्थान कितना बुरा है यहाँ पे। विश्व में डेनमार्क, नॉर्वे, स्वीडन और जितने भी स्कैंडिनेवियाई देश हैं वहाँ पे महिलाओं का महिला सांसदों का सर्वाधिक प्रतिशत है। तो दोस्तों जहाँ पे जितनी ज़्यादा शिक्षा होगी वहीं पे वैसा ही माहौल होगा। तो यही कारण है कि दोस्तों ये सारे देश जो हैं फिनलैंड, डेनमार्क, नॉर्वे, स्वीडन, हमेशा हर एक, चाहे ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स आ जाए, चाहे एजुकेशन इंडेक्स आ जाए, चाहे लिविंग इंडेक्स आ जाए, है ना, हर क्षेत्र में आगे रहते हैं। क्यों? क्योंकि ये अपनी महिलाओं को बराबर लेकर चलते हैं। लेकिन हम यहाँ पे बहुत पीछे हैं। आपको आंकड़े देख के आश्चर्य होगा, यूके और यूएसए में भी, यूके में लगभग बत्तीस परसेंट महिलाओं का प्रतिनिधित्व है, जबकि यूएसए में ट्वेंटी थ्री थ्री परसेंट है, और पाकिस्तान में भी महिला सांसद बीस परसेंट है। ये तो हमने वर्ल्ड का एक ब्यौरा दे दिया और वर्ल्ड में अपनी स्थिति बता दी कि हम एक सौ नब्बे देशों में एक सौ तिरपनवें स्थान पे है। इंट्रोडक्शन के रूप में हम अगर ऐसे स्टार्ट करें तो हमारा क्वेश्चन बहुत ही इफेक्टिव बनेगा। तीन चार डेटा अगर हम लोग ऐड कर देते हैं तो क्वेश्चन बड़ा ही सुंदर लगने लगता है। भारत की अगर बात करें तो सोलहवीं लोकसभा दो हज़ार चौदह में भारत में बारह परसेंट महिला सांसद थी, जो सत्रहवीं लोकसभा में चौदह पॉइंट तीन परसेंट हुई है। और वर्तमान में हमारी महिला सांसद कितनी है? अठहत्तर है। पाँच सौ पैंतालीस में से सिर्फ अठहत्तर महिला सांसद है दोस्तों हमारे पास में। आप उम्मीद कर सकते हो कि सोलहवीं लोकसभा में सिर्फ बारह परसेंट और सत्रहवीं में सिर्फ चौदह परसेंट। जहां हम पाकिस्तान की बात करते हैं कि पाकिस्तान में तो कुछ नहीं है, वहां तो महिलाएं पर्दे में रहती है, वहां तो बच्चों को पढ़ने ही नहीं दिया जाता है, लड़कियां तो दूर की बात है।
वहाँ भी ट्वेंटी परसेंट महिलाएं हैं। हमारे लिए कितने शर्म की बात है कि हमारी आधी जनसंख्या महिला कवर करती है, लगभग पचास परसेंट महिलाएं हैं, लेकिन आज हमारी पॉलिटिक्स में देखें तो सिर्फ चौदह परसेंट महिलाएं बैठी हुई हैं, और वो भी आज़ादी के इतने साल सालों बाद में। नाइनटीन फोर्टी सेवन में आज़ाद हुए थे, सत्तर पिचहत्तर साल हो चुके हैं हमारी आज़ादी को, पिचहत्तरवें वर्षगांठ मना रहे हैं हम, और हम बैठे कहाँ पे हैं, चौदह परसेंट पे। सोचने और समझने की बात है। यहाँ पे जब बात आती है महिलाओं को आरक्षण देने की, तो चाहे वो राजनेता हो, चाहे वो पार्टी हो, चाहे वो विशेषज्ञ हो, चाहे वो राजनीतिज्ञ हो, हर एक पुरुष, कोई भी पुरुष हो, हर एक पुरुष मौन साध लेता है, कोई भी पुरुष, क्योंकि अभी तक संसद में पुरुषों का ही प्रतिनिधित्व है। कोई भी व्यक्ति, कोई भी पार्टी, कोई भी राजनेता महिलाओं को सब सपोर्ट नहीं करता है। तो ये हमारी सिचुएशन है वर्ल्ड लेवल पे कि हम किस सिचुएशन में अब बैठे हैं। और बात करते हैं हम फिर वुमेन एम्पावरमेंट की, महिलाओं को अधिकार देने की, महिलाओं पे क्राइम कम होने की। भाई तुम अधिकार जब दोगे जब महिलाओं को आगे लाने का प्रयास करोगे, क्योंकि एक महिला महिला को ज़्यादा सेंसिबल तरीके से समझ सकती है, उसके लिए ज़्यादा अच्छे से कानून बना सकती है। लेकिन आप तो नहीं, अत्याचार भी हम करेंगे महिलाओं पे और कानून भी हम ही बनाएंगे महिलाओं के लिए, क्योंकि महिलाओं को तो अधिकार देंगे ही नहीं, महिलाओं को तो पढ़ाएंगे ही नहीं, आगे लाएंगे ही नहीं। तो ये हमारा <laughs> देश है। तो रीज़न देख लेते हैं भावनाओं में बहे बिना कि सांसदों में जो महिला की कमी है, मतलब हमारी राजनीति में जो महिलाओं की संख्या में कमी है, उसके कारण क्या है। तो सबसे पहली बात तो दोस्तों, महिला आरक्षण विधेयक दो हज़ार आठ को दो हज़ार दस में राज्यसभा में पेश किया गया था और पास भी कर दिया गया था, लेकिन आज तक यह लोकसभा में पास नहीं हो पाया है। लोकसभा में वही राजनेता बैठते हैं जो बात करते हैं महिलाओं के सशक्तिकरण की, वही राजनेता है। कितनी पार्टियां आई और गई दो हज़ार आठ के बाद में, किसी ने भी इस बिल को पास करने की ज़रूरत नहीं की। और महिलाओं का, और यह बिल महिलाओं को तैंतीस परसेंट, अभी तो सिर्फ तैंतीस परसेंट आरक्षण ही मांग रहा था ये बिल, हम अभी तैंतीस परसेंट ही आरक्षण मांग रहे थे, हम आपके बराबर खड़े हैं, जनसंख्या में पचास परसेंट के बराबर खड़े हैं, लेकिन सिर्फ तैंतीस परसेंट आरक्षण के लिए आरक्षण मांगते हुए पिचहत्तर साल हो गए, लेकिन अभी तक आपने तैंतीस परसेंट आरक्षण भी महिलाओं को नहीं दिया है। फिर आप बात करते हो बराबरी के दर्जे की, फिर आप बात करते हो कि महिलाएं इस लायक नहीं है कि वो चला सके। लायक जब होंगी ना, जब हमें मौका दिया जाएगा। भाई पहले एस सी एस टी को भी ऐसे ही समझा जाता था कि एस सी एस टी तो लायक ही नहीं है, उनको तो ज्ञान ही नहीं है, वो तो अनपढ़ है, पढ़े लिखे नहीं है। लेकिन जब उनको मौका दिया गया, कुछ चुन के लोगों को आरक्षण दे के लाया गया। हालांकि हो सकता है कि उस टाइम पे जिनको आरक्षण मिला हो वो उस काबिल नहीं हो कि वो ऐसे पदों पे पहुंच सके, लेकिन उन्होंने अपने आगे आने वाली पीढ़ियों को पढ़ाया ना, उन्होंने आगे आने वाले जनरेशन को इस काबिल बनाया ना। अगर किसी ने एक बार सरकारी नौकरी पा ली तो वो अपने बच्चों को अच्छी स्कूल में पढ़ाएगा, तो उन्हें भी अच्छा ज्ञान आएगा, तो वो भी और लोगों के बराबर मतलब कंपटीशन कर पाएंगे ना। तो लेकिन हमारे यहाँ पे ये ये सारी चीज़ें ओबीसी के लिए हो गई, एससी के लिए हो गई, एसटी के लिए हो गई, एसबीसी के लिए हो गई, लेकिन ये सारी चीज़ें महिलाओं के लिए नहीं हुई भाई साहब अभी तक। महिलाएं आज भी बेचारी तैंतीस परसेंट आरक्षण ही मांग रही हैं और मांगती ही रहेंगी। पिचहत्तर साल हो गए आज़ादी की वर्षगांठ मना रहे हैं, बापू की जयंती मना रहे हैं, लेकिन महिला अधिकारों की बात नहीं कर रहे हैं। करते हैं सिर्फ आठ मार्च के दिन, जिस दिन महिला दिवस आता है, बाकी किसी भी दिन महिला अधिकारों की बात हमारे यहाँ पे नहीं की जाती। सिर्फ दुख जताया जाता है, किसी महिला का रेप हो जाता है, किसी महिला को जला दिया जाता है आग से, है ना, किसी महिला का दहेज के लिए मार दिया जाता है, किसी कोई बेचारी सुसाइड कर लेती है तो उसका वीडियो वायरल कर दिया जाता है, उसके बारे में बैठ के बातें कर ली जाती हैं, लेकिन अधिकारों की बात कोई भी पुरुष नहीं करता है। यही कारण है कि दोस्तों हमारा जो महिला आरक्षण विधेयक बिल है जो दो हज़ार आठ में लोकसभा में पास हुआ, राज्यसभा में पास हुआ था, लेकिन आज तक अटका हुआ है और यह बिल महिलाओं को तैंतीस परसेंट आरक्षण देने की बात कर रहा था। दोस्तों दूसरा बड़ा रीज़न है महिलाओं की निरक्षरता। आज भी दोस्तों हमारे देश में छियासठ परसेंट के आसपास ही महिलाएं पढ़ी हुई हैं। तो जब तक सबसे बड़ा रीज़न दोस्तों किसी भी, चाहे वो कोई समुदाय हो, चाहे कोई जाति हो, चाहे कोई वर्ग हो, चाहे कोई लिंग हो, उसको आगे लाने का सबसे बड़ा एक अच्छा प्रयास हो सकता है साक्षरता। जब तक साक्षरता नहीं होगी अधिकारों को समझ ही नहीं पाएंगे, हम बर्बर और जंगली ही रहेंगे, है ना। तो ज-, अ, क्योंकि अभी तक भी महिलाओं में बहुत ज़्यादा निरक्षरता है, वो अपने अधिकारों की ना तो मांग करने लायक है और ना ही अधिकारों को समझ रही हैं। बहुत कम महिलाएं हैं जो अपने अधिकारों को समझती हैं और मांग करती हैं। तो निरक्षरता एक बड़ा कारण है दोस्तों कि उनका पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन अभी नहीं हो पा रहा है। दूसरा, तीसरा दोस्तों घरेलू कार्य और परिवार का दायित्व। आज भी दोस्तों अगर महिला ने पढ़ ली, लिख ली, अगर वो कोई ऑफिसर भी बन जाती है तो घर में आके उसको घर का काम करना ही पड़ता है। हाँ, ये ज़रूर हो सकता है कि वो सर्वेंट वगैरह रख ले तो अलग बात है, बाकी फिर भी अगर एक पुरुष होता है, अगर वो जॉब करके आता है तो उसे बैठे बैठे को सारी चीज़ें चाहिए, लेकिन एक महिला आती है, अगर वो जॉब करके आती है तो आके भी फिर वो अपने घरेलू कार्य में जो भी लोग हैं घर पे उनके साथ हाथ बटाएगी, अपने बच्चे को संभालना भी उसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी होगी, परिवार के लिए भी उसी का दायित्व होगा। तो आज भी हम देखते हैं दोस्तों कि परिवार और घरेलू कार्य को मतलब एक तरह से एक ज़िम्मा मान लिया गया है, तो ये तो सिर्फ महिला का ही काम है, इसे तो महिला को करना ही है, नो डाउट। तुम नौकरी करो तो बहुत अच्छा है, अगर नहीं करो तो भी तुम्हें यह करना है, और करो तो भी तुम्हें करना तो है ही, घरेलू काम तो करना ही है, क्योंकि ये तो तुम्हारी जिम्मेदारी है, ये तो बचपन से प्रकृति ने सिखाया है हमें, ये तो तुम्हें करना ही है। तो ये सारे जो हमारी गलत मानसिकताएं हैं, इसकी वजह से दोस्तों महिलाएं उन क्षेत्रों में नहीं जा पाती हैं जहाँ पे वो अपनी फिर घरेलू कार्यों की तरफ ध्यान नहीं दे पाए। एक राजनेता जो होता है उसकी लाइफ कितनी व्यस्त होती है, अगर एक वुमन राजनेता बन जाती है तो फिर वो घरेलू कार्यों की तरफ थोड़ी ध्यान दे पाएगी, और अगर वो नहीं दे पाती है तो फिर उसकी जो घरेलू लाइफ है दोस्तों, प्राइवेट लाइफ है, वो ख़राब हो जाती है। तो एक दो रीज़न ऐसे भी हो सकते हैं। तीसरा दोस्तों, राजनीति में रुचि का अभाव और राजनीतिक नेटवर्क का अभाव। दोस्तों रुचि का भी अभाव है क्योंकि महिलाओं को इतनी सोच ही नहीं पनपने दी जाती। हमें ज़्यादा से ज़्यादा अब क्या होता है, वो भी बहुत ज़्यादा कुछ ऐसे परिवार और कुछ ऐसे ज़िले हैं जहाँ पे वुमन पढ़ रही हैं उनको, बाकी तो मतलब हमें यह छूट दी जाती है कि आप पढ़िए और जॉब लग जाइए, लेकिन यह नहीं कि आप पढ़िए और आप राजनीति में जाइए, आप पढ़िए और आप देश को संभालिए, ऐसी तो अभी हमें सिखाया ही नहीं जाता। तो अपने आप ही रुचि का अभाव हो गया। और राजनीतिक नेटवर्क का भी अभाव, बहुत कम पार्टीज़ ऐसी होती हैं दोस्तों जो राजनीतिक मतलब महिलाओं का खुद का नेटवर्क नहीं होता ना, क्योंकि जैसे कि एक पुरुष होता है एक परिवार में, जैसे कोई राजनीतिज्ञ परिवार है, राजनीतिक से संबंधित है, तो उसके जो पुरुष हैं उसके कई तरह के राजनेताओं से संपर्क होते हैं, लेकिन उनकी महिलाओं के नहीं होते हैं, है ना। तो इस वजह से दोस्तों महिलाओं को सीट ही नहीं देते हैं राजनीतिक पार्टी, खुद ही नहीं देती है, है ना। तो दोस्तों महिलाओं को राजनीति में करियर बनाने हेतु फाइनेंशियल सपोर्ट भी उपलब्ध नहीं कराया जाता। अगर बेटा खड़ा होता है राजनीति में तो उसको लिए पूरा परिवार, एक छोटे से कॉलेज इलेक्शन की बात करें तो अगर बेटा खड़ा हो रहा है तो उसके लिए पूरा परिवार मतलब लाखों लाखों रुपए खर्च कर देता है, है ना। लेकिन अगर बेटी खड़ी हो रही है तो या तो परिवार विरोध में ही हो जाएगा और या फिर बहुत कम परिवार होते होंगे जो सपोर्ट करते होंगे, नहीं करते हैं। तो फाइनेंशियल सपोर्ट के बिना दोस्तों आपको पता है कि राजनीति में चलना मुश्किल है, बहुत रेयर चांस में चल सकते हैं, तो वो भी महिलाओं के पास में नहीं होता है। और हमारी हमारी सामाजिक और सांस्कृतिक कुत्सित रवैया जो है दोस्तों कि मतलब जो पॉलिटिक्स में जाती हैं उन महिलाओं के करियर मतलब करेक्टर को लेके कई तरह के लांछन लोग उछालने लगते हैं कि भाई महिला के राजनीति में जाने का रास्ता साफ नहीं है, उसे बहुत तरह के काम करने पड़ते हैं। आप लोग सब मतलब हम समझते हैं सारी चीज़ें, चाहे कितना ही उसका करियर साफ हो, लेकिन फिर भी कई तरह के लांछन उस पर लगा दिए जाते हैं। तो ये हमारे समाज की गंदी और घिनौनी सोच है जो महिलाओं को आगे बढ़ते हुए देख नहीं सकती है, है ना, और बाकी कुछ भी नहीं है। और स्वयं पॉलिटिकल पार्टी भी सीटें आवंटित करने में महिलाओं के साथ भेदभाव करती है, ये एकदम शाश्वत बात है दोस्तों। कोई भी पॉलिटिकल पार्टी महिला को तब तक सीट नहीं आवंटित करती है तब जब तक कि वो खुद महिला किसी पॉलिटिकल बैकग्राउंड से सपोर्ट नहीं करती है। कि हाँ, ये हो सकता है कि कोई पार्टी मतलब कोई परिवार जिसका पॉलिटिकल बैकग्राउंड है, इस बार महिला की सीट आ गई, जैसे हम उसमें देखते हैं पंचायतों में देखते हैं महिला की सीट आ गई तो भले ही महिला के नाम से सीट आवंटित हो जाए, बाकी खुद राजनीति जो खुद पार्टीज़ हैं वो आगे से कभी भी किसी भी महिला पे इतना विश्वास नहीं करती कि वो जीत जाएगी, तो उसे सीट ही आवंटित नहीं की जाती है। तो दोस्तों ये रीज़न जो हमारे सामने हमेशा होते हैं और हमें पता भी होते हैं, लेकिन कई बार हमें उन्हें शब्दों में बयान नहीं कर पाते हैं, तो वैसे ही रीज़न है।
जो हिंदू में ही आए थे दोस्तों, और कुछ मैंने अदर सोर्स से भी कलेक्ट किए हैं, कुछ अपने मन से भी बनाए हैं। तो ये सारे मिला जुला के मैंने आपके सामने लिखने की कोशिश की है कि क्यों महिला उनकी राजनीति में कमज़ोर स्थिति है। फिर सुधारने के भी दोस्तों इन्हीं के जो इन्हीं के जो विपक्ष में तर्क दे देंगे हम कि भाई पढ़ाया जाए, है ना, आरक्षण लागू किया जाए, तो वही सारे सुझाव हो जाएंगे महिला सांसदों की संख्या बढ़ाने के। महिलाओं को उनकी संख्या के अनुपात में राजनीतिक प्रतिनिधित्व प्रतिनिधित्व दिया जाए। हम 50% संख्या जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करती हैं तो हमें 50% आरक्षण क्यों नहीं दिया जा रहा है ना, तो दिया जाए ना हमारे, हमें हमारी संख्या के। सबसे बड़ा तो दोस्तों उपाय यही हो सकता है कि हमें हमारी संख्या के बराबर ही आरक्षण दिया जाए, अनुपात दिया जाए, सीटें दी जाए लड़ने के लिए, तो ही हम बराबरी में आ सकती हैं। हाँ, इसको लागू होगा या नहीं होगा, या फिर आने वाले 100 वर्षों में लागू होगा नहीं होगा, वो तो बाद की बात है, लेकिन सबसे बड़ा सॉल्यूशन तो यही होता है भाई जितनी जनसंख्या है उस अनुपात में आपको अधिकार भी दिए जाएँ, पर वो दिए नहीं जाते हैं। स्वयं महिलाओं को आगे बढ़कर पहल करने होंगे। ज़्यादातर महिलाएं दोस्तों, बहुत सारी महिलाएं ऐसी होती हैं जिनमें लीडरशिप क्वालिटी होती है, है ना, और वो चाहती हैं लड़ना, लेकिन वो परिवार के डर से या फिर है ना मतलब फाइनेंशियल सपोर्ट के डर से कि भाई मुझे कौन पैसे देगा, मुझे कौन वोट देगा, खड़ी नहीं होती है ना। तो कहीं ना कहीं महिलाओं को भी इस क्षेत्र में कदम बढ़ाना होगा, खुद पे विश्वास करना होगा कि मैं मानती हूँ मेरे में लीडरशिप क्वालिटी है, मैं बहुत सारे लोगों को साथ लेके चल सकती हूँ, तो क्यों नहीं आना चाहिए मुझे राजनीति में। लोग भी तो डोनेशन लेते हैं, गरीब लोग भी तो खड़े होते हैं, तो मैं भी ले लूँगी डोनेशन, है ना। तो कहीं ना कहीं महिला को खुद को भी पहल करनी होगी और धीरे धीरे ज़माना साथ आते हुए उसे दिखेगा। राज्य में राजनेता भी रुचि दिखाए, स्वयं राज्य को भी रुचि दिखानी होगी और राजनेता, सबसे बड़ी चीज़ राजनेता ही है दोस्तों कि हमारे लोकसभा में जितने राजनेता बैठे हैं एक का भी इंटरेस्ट नहीं है महिला आरक्षण विधेयक लागू हो। अगर उनका इंटरेस्ट होता तो लागू हो जाता। तो बहुत ज़रूरी है दोस्तों हमारे राजनेता महिलाओं का सम्मान करें, महिलाओं को इज्जत दें और महिलाओं को बराबरी का दर्जा दिलाने की कोशिश करते हैं अगर, तो ज़रूर दर्जा मिल जाएगा। और दोस्तों महिला आरक्षण विधेयक अनिवार्यतः लागू किया जाए, जो अब तक लटका हुआ है, समय आ गया है कि उसको लागू किया जाए। किसी भी हालत में कितना भी लड़ना पड़े, आंदोलन करना पड़े, लेकिन लागू करने का वक्त आ गया है। एक दोस्तों गिल फॉर्मूला भी है, इसमें गिल फॉर्मूले में बताया गया था कि राजनीतिक पार्टियों को निश्चित सीटें महिलाओं को देने हेतु बाध्य किया जाए, मतलब एक राजनीतिक दलों में भी आरक्षण, मतलब चुनाव आयोग द्वारा कुछ ऐसा प्रोटोकॉल बनाना चाहिए कि कुछ निश्चित सीटें आपको महिलाओं को देनी ही पड़ेंगी, है ना। तो ये भी कर सकते हैं हम कि भाई हर एक राजनीतिक पार्टी के लिए निश्चित कर दिया जाए कि 33% सीटें तुम्हें महिला को ही अलॉट करनी पड़ेंगी, ऐसा भी कुछ कर सकते हैं।
और महिलाओं को भी राजनीति में पहुंच के दोस्तों सीटें वीटें सब ठीक है, लेकिन सबसे पहले पहुंच के समान अवसर उपलब्ध करवाया जाना ज़रूरी है। हम बेटे को पूछते हैं कि तुझे कॉलेज में, तुझे यूनिवर्सिटी में इलेक्शन लड़ना है क्या, कभी बेटी को क्यों नहीं पूछते हैं? तो वहाँ से ही शुरू हो जाता है ना भेदभाव। तो महिलाओं को भी लेगी भाई बेटा तुझे पॉलिटिक्स पे जाना है, हम तुझ पे भी उतना ही पैसे खर्च करेंगे जितने हम लड़के पे खर्च करने के लिए तैयार हैं। तो वो चीज़ भी हमारे समाज में होनी चाहिए। तो दोस्तों उपरोक्त सभी कारणों को अपनाते हुए हम देश में राजनीति में महिलाओं की सक्रियता को बढ़ा सकते हैं। तो शॉर्ट एंड स्वीट सा क्वेश्चन है दोस्तों, अच्छा लगा होगा। यही सिंपल सिंपल से रीज़न होते हैं, बस हमें अच्छे से इन्हें सजाना होता है। तो उम्मीद है आपको आंसर पसंद आ रहे होंगे, अच्छे लग रहे हों तो मेरे वीडियो को लाइक कर लाइक कर दीजिए, चैनल को सपोर्ट करते रहिए। Thank you so much.